हेलो neet aspirant, आज हम इलेवेंथ biology का अध्याय उन्नीस उत्सर्जी उत्पाद एवं उनका निष्कासन स्टार्ट करते हैं। मतलब इस पार्ट में हम इस chapter को पूरा कंप्लीट कर देंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। उत्सर्जी उत्पाद एवं उनका निष्कासन। प्राणी उपापचयी अथवा अत्यधिक अंतःग्रहण जैसी क्रियाओं द्वारा अमोनिया, यूरिया, यूरिक अम्ल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और अन्य आयन जैसे sodium, potassium, chlorine, phosphate, sulphate आदि का संचय करते हैं। मतलब जो प्राणी है, प्राणी उपापचयी अथवा अत्यधिक अंतःग्रहण जैसी क्रियाओं के द्वारा अमोनिया, यूरिया, यूरिक अम्ल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और अन्य आयन जैसे कि सोडियम हो गया, पोटेशियम, क्लोरीन, फॉस्फेट, सल्फेट आदि का संचय करते हैं। प्राणियों द्वारा इन पदार्थों का पूर्णतः या आंशिक रूप से निष्कासन आवश्यक है। इस अध्याय में आप इन पदार्थों का साथ ही विशेष रूप से साधारण नाइट्रोजनी अपशिष्टों के निष्कासन का अध्ययन करेंगे। प्राणियों द्वारा उत्सर्जित होने वाले नाइट्रोजनी अपशिष्टों में मुख्य रूप से अमोनिया, यूरिया और यूरिक है, मतलब यूरिक अम्ल। मतलब प्राणियों द्वारा उत्सर्जित होने वाले नाइट्रोजनी अपशिष्टों में मुख्य रूप से अमोनिया, यूरिया और यूरिक है। इनमें अमोनिया सर्वाधिक आविष टॉक्सिक है, आविष मतलब टॉक्सिक है और इसके निष्कासन के लिए अत्यधिक जल की आवश्यकता होती है। मतलब अमोनिया के निष्कासन के लिए अत्यधिक जल की आवश्यकता होती है। यूरिक अम्ल कम आविष और जल की कम मात्रा के साथ निष्कासित किया जाता है। मतलब जो यूरिक अम्ल है ये कम आविष और जल की कम मात्रा के साथ निष्कासित किया जा सकता है। अमोनिया के उत्सर्जन की जो प्रक्रिया है, अमोनिया के उत्सर्जन की प्रक्रिया को अमोनिया उत्सर्ग प्रक्रिया कहते हैं। अनेक अस्थल मछलियाँ, उभयचर और जलीय कीट अमोनिया उत्सर्जी प्रकृति के होते हैं। मतलब जितने भी जलीय प्राणी होते हैं जैसे कि मछलियाँ हो गई, उभयचर हो गए और जलीय कीट, ये क्या करते हैं, अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं, तो इसे याद रखें। अमोनिया सरलता से घुलनशील है, इसलिए आसानी से अमोनियम आयनों के रूप में शरीर की सतह या मछलियों के क्लोम की सतह से विसरण द्वारा उत्सर्जित हो जाते हैं। इस उत्सर्जन में वृक्क की कोई अहम भूमिका नहीं होती। मतलब जो यह उत्सर्जन होता है मछलियों में, मतलब मछलियों के क्लोम की सतह से विसरण द्वारा ही उत्सर्जित हो जाती हैं और इस उत्सर्जन में वृक्क की कोई अहम भूमिका नहीं होती है। इन प्राणियों को अमोनिया उत्सर्जी या अमो अमोनोटेलिक कहते हैं। तो इसे याद रखें, जितने भी ये जलीय प्राणियां हैं, जितने भी जलीय प्राणी हैं, ये अमोनिया का उत्सर्जन करते हैं।
स्थलीय आवासों में अनुकूलन हेतु जल की हानि से बचने के लिए प्राणी कम आवेश नाइट्रोजनी अपशिष्टों जैसे यूरिया और यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। स्तनधारी कई स्थलीय उभयचर और समुद्री मछलियाँ मुख्यतः यूरिया का उत्सर्जन करते हैं और यूरिया उत्सर्जी कहलाते हैं। मतलब कुछ समुद्री मछलियाँ ऐसी भी होती हैं जो यूरिया का उत्सर्जन करती हैं और स्तनधारी और कई स्थलीय उभयचर भी यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, मतलब यूरियोटेलिक होते हैं। इन प्राणियों में उपापचयी क्रियाओं द्वारा निर्मित अमोनिया को यकृत द्वारा यूरिया में परिवर्तित कर रक्त में मुक्त कर दिया जाता है, जिसे वृक्कों द्वारा निस्यंदन के पश्चात उत्सर्जित कर दिया जाता है। कुछ प्राणियों के वृक्कों की आधात्री में अपेक्षित परासरणता को बनाए रखने के लिए यूरिया की कुछ मात्रा रह जाती है। सरीसृप मतलब सरीसृपों, पक्षियों, स्थलीय घोंघों और कीटों में नाइट्रोजनी अपशिष्ट यूरिक अम्ल का उत्सर्जन जल की कम मात्रा के साथ गोलिका या पेस्ट के रूप में होता है और ये यूरिक अम्ल उत्सर्जी यूरिकोटेलिक कहलाते हैं। मतलब जो सरीसृप हो गए, पक्षी हो गए, स्थलीय घोंघों तथा कीटों में नाइट्रोजनी अपशिष्ट यूरिक अम्ल का उत्सर्जन जल की कम मात्रा के साथ गोलिका या पेस्ट के रूप में होता है और ये यूरिया उस मतलब यूरिक अम्ल उत्सर्जी कहलाते हैं। तो इनको याद रखें, कौन यूरिक अम्ल उत्सर्जी है, कौन यूरिया उत्सर्जी है और कौन अमोनिया उत्सर्जी है। प्राणी जगत में कई प्रकार के उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं। अधिकांश अकशेरुकियों में यह संरचना सरल नलिकाकार, मतलब प्राणी जगत में कई प्रकार के उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं। अधिकांश अकशेरुकियों में यह संरचना सरल नलिकाकार में होती है, जब कशेरुकियों में जटिल नलिकाकार नलिकाकार अंग होते हैं जिन्हें वृक्क कहते हैं। इन संरचनाओं के प्रमुख रूप नीचे दिए गए हैं। अधिवृक्कक प्रोटोनेफ्रिडिया या ज्वाला कोशिका, प्लेटीहेलमिन्थीस मतलब चपटे कृमि जैसे कि प्लेनेरिया हो गया, रोटीफर, कुछ एनिलिड, सिफेलोकॉर्डेट, सिफेलोकॉर्डेट में एम्फियो एम्फियोक्सिस आदि में उत्सर्जी संरचना के रूप में पाए जाते हैं। मतलब जो अधिवृक्कक हैं, ज्वाला कोशिकाएं हैं और जो प्लेटीहेलमिन्थीस में मतलब चपटे कृमि जैसे प्लेनेरिया, रोटीफर, कुछ एनिलिड, सिफेलोकॉर्डेट आदि में उत्सर्जी संरचना के रूप में पाए जाते हैं। अधिवृक्कक जो होते हैं वो प्राथमिक रूप से आयनों व द्रव के आयतन नियमन जैसे परासरण नियमन से संबंधित है। अधिवृक्कक प्राथमिक रूप से आयनों व द्रव के आयतन नियमन जैसे परासरण नियमन से संबंधित है।
केंचुए व अन्य एनिलिड में नलिकाकार उत्सर्जी अंग वृक्क पाए जाते हैं। केंचुए व अन्य एनिलिड में नलिकाकार उत्सर्जी अंग वृक्क पाए जाते हैं। वृक्क नाइट्रोजनी अपशिष्टों को उत्सर्जित करने तथा द्रव और आयनों द्रव और आयनों का संतुलन बनाए रखने में सहायक सहायता करते हैं। मतलब जो वृक्क होते हैं वह नाइट्रोजनी अपशिष्टों को उत्सर्जित करने तथा द्रव और आयनों का संतुलन बनाए रखने में सहायता करते हैं। तिलचट्टों मतलब कॉकरोच, तिलचट्टों सहित अधिकांश कीटों में उत्सर्जी अंग के रूप में मैलपीघी नलिकाएं पाई जाती हैं। तो इसे याद रखें कि जो मतलब अधिकांश जो कीट होते हैं जैसे कि तिलचट्टा हो गया और भी अन्य कीट, तो उनमें उत्सर्जी अंग के रूप में मैलपीघी नलिकाएं पाई जाती हैं। मैलपीघी नलिकाएं नाइट्रोजनी अपशिष्टों के उत्सर्जन और परासरण नियमन में मदद करती हैं। जो मैलपीघी नलिकाएं होती हैं वह नाइट्रोजनी अपशिष्टों के उत्सर्जन और परासरण नियमन में मदद करती हैं। झींगा प्रॉन मतलब झींगा प्रॉन जैसे क्रस्टेशियाई प्राणियों में श्रृंगक ग्रंथि ग्रंथियां या हरित ग्रंथियां उत्सर्जन का कार्य करती हैं। झींगा प्रॉन जैसे क्रस्टेशियाई प्राणियों में श्रृंग ग्रंथियां या हरित ग्रंथियां उत्सर्जन का कार्य करती हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है मानव उत्सर्जन तंत्र। मानव उत्सर्जन तंत्र का इसका मतलब ये डायग्राम दिया गया है। इसमें हम देख सकते हैं इसमें दो अधिवृक्क ग्रंथियां हैं। हम देख सकते हैं एक तो मतलब इस साइड मतलब बाईं साइड और एक दाईं साइड, तो दो अधिवृक्क ग्रंथियां हैं। <coughs> ये लाल रंग की वृक्क धमनी है और ये नीले से रंग की है, ये वृक्क शिरा है और यह वृक्क है, पृष्ठ महाधमनी है, मूत्र वाहिनी है, मूत्राशय और मूत्रमार्ग, और ये महापश्च शिरा है, पेल्विस, मेड्यूला मध्यांश और बलकोट, मतलब ये इस पार्ट के नाम दिए गए हैं। अब हम देखते हैं मानव उत्सर्जन तंत्र क्या है। मनुष्य में उत्सर्जी तंत्र एक जोड़ी वृक्क, एक जोड़ी मूत्र नलिका, एक मूत्राशय और एक मूत्रमार्ग का बना होता है। मतलब मनुष्यों में उत्सर्जी तंत्र होता है वो एक जोड़ी वृक्क, एक जोड़ी मूत्र नलिका, एक मूत्राशय और एक मूत्रमार्ग का बना होता है। वृक्क सेम के बीज की आकृति के गहरे भूरे लाल रंग के होते हैं। मतलब जो वृक्क होते हैं वो सेम के बीज की आकृति के गहरे भूरे लाल रंग के होते हैं तथा ये अंतिम वक्षीय और तीसरी कटी कशेरुका के समीप उदर गुहा में आंतरिक पृष्ठ सतह पर स्थित होते हैं। और जी वृक्क जो होते हैं वो अंतिम वक्षीय और तीसरी कटी कशेरुका के समीप उदर गुहा में आंतरिक पृष्ठ पर पृष्ठ सतह पर स्थित होते हैं।
वयस्क मनुष्य के प्रत्येक वृक्क की जो लंबाई है वो 10 से 12 सेंटीमीटर और चौड़ाई 5 से 7 सेंटीमीटर और जो मोटाई है वो 2 से 3 सेंटीमीटर होती है तथा लगभग इनका जो भार होता है वो एक सौ पचास मतलब एक सौ बीस से एक सौ सत्तर ग्राम होता है। तो मतलब जो वृक्कों का जो लगभग भार होता है वो 120 से 170 ग्राम होता है। वृक्क के केंद्रीय भाग की भीतरी अवतल सतह के मध्य में एक खांच होती है जिसे हाइलम कहते हैं। इस, इससे होकर मूत्र नलिका, रक्त वाहिनियां और तंत्रिकाएं प्रवेश करती हैं। हाइलम के भीतरी ओर कीप के आकार, आकार की एक रचना होती है जिसे वृक्कीय श्रोणि या पेल्विस कहते हैं तथा इससे निकलने वाले प्रक्षेपों को चषक कैल्किस कहते हैं। मतलब इससे जो प्रक्षेप निकलते हैं उनको हम चचा, चषक या कैल्किस कहते हैं। ये दिया गया है और डायग्राम, ये कैल्किस है, देख सकते हैं यहाँ कैल्किस दिए गए हैं। मध्यांश पिरामिड है, बार्तिनी के स्तंभ, बलकुट, वृक्क आवरण, वृक्क धमनी, वृक्क सिरा, वृक्क पेल्विस और मूत्रवाहिनी। वृक्क की बाहरी सतह पर दृढ़ संपुट होता है। वृक्क में दो भाग होते हैं, एक तो बाहरी बलकुट जिसे कॉर्टेक्स कहते हैं और भीतरी मध्यांश जिसे मेड्यूला कहते हैं। मध्यांश कुछ शंक्वाकार पिरामिड में बटा होता है जो कि चषकों में फैले रहते हैं। बलकुट मध्यांश पिरामिड के बीच फैलकर वृक्क स्तंभ बनाते हैं जिन्हें बार्तिनी स्तंभ कहते हैं। प्रत्येक वृक्क में मतलब प्रत्येक वृक्क में 10 लाख जटिल नलिकाकार संरचना वृक्काणु मतलब नेफ्रॉन पाई जाती हैं। तो इसे याद रखें कि प्रत्येक वृक्क में लगभग 10 लाख जटिल नलिकाकार संरचना वृक्काणु मतलब नेफ्रॉन पाई जाती हैं जो क्रियात्मक इकाइयां हैं। प्रत्येक वृक्काणु के दो भाग होते हैं जिन्हें गुच्छ ग्लोमेरुलस और वृक्क नलिका नलिका कहते हैं। गुच्छ वृक्कीय धमनी की शाखा अभिवाही धमनियों से बनी केशिका मतलब कैपिलरी का एक गुच्छ है। ग्लोमेरुलस से रक्त अपवाही धमनी धमनिका द्वारा ले जाया जाता है। ग्लोमेरुलस से जो रक्त है वो अपवाही धमनिका द्वारा ले जाया जाता है। ये डायग्राम दिया गया है, यहाँ हम देख सकते हैं ये अभी अभिवाही धमनिका है और ये अपवाही धमनिका है। ग्लो ग्लोमेरुलस या कोशिका गुच्छ है, बोमन संपुट है, आरोही भुजा है, अवरोही भुजा है। ये आरोही भुजा और अवरोही भुजा हेनले पास बनाती हैं और ये वासा रेक्टा है नीचे और ये संग्रह नलिका है। और फिर उसके ऊपर ये दूरस्थ सम्मिलित नलिका है, फिर उसके ऊपर समीप समीपस्थ सम्मिलित नलिका है। इस प्रकार इनके पार्ट दिए गए हैं।
और ये अपवाही नलिका है और ये ये अभिवाही और अपवाही धमनिका है और ये बोमन संपुट है और ये समीपस्थ संवलित नलिका है। अब हम पढ़ते हैं। वृक्क नलिका दोहरी झिल्ली युक्त प्या, प्याले नुमा बोमेन संपुट से प्रारंभ होती है। मतलब जो वृक्क नलिका होती है वह दोहरी झिल्ली युक्त प्याले नुमा बोमेन संपुट से प्रारंभ होती है, जिसके भीतर गुच्छ होता है। गुच्छ और बोमेन संपुट मिलकर मेलपीघिकाय अथवा वृक्क कणिका बनाते हैं। तो इसे याद रखें कि गुच्छ और बोमेन संपुट मिलकर मेलपीघिकाय अथवा वृक्क कणिका बनाते हैं। बोमेन संपुट से एक अति कुंडलित समीपस्थ सम्मिलित नलिका प्रारंभ होती, मतलब पीसीटी प्रारंभ होती है। बोमेन संपुट से एक अति कुंडलित समीपस्थ समीपस्थ सम्मिलित नलिका पीसीटी प्रारंभ होती है। बोमेन संपुट से एक अति कुंडलित समीपस्थ सम्मिलित नलिका पीसीटी प्रारंभ होती है। इसके बाद वृक्काणु में हेनर हेयर पिन के आकार का हेनले लूप पाया जाता है, जिसमें आरोही व अवरोही भुजा होती है। आरोही भुजा से एक और अति कुंडलित नलिका दूरस्थ सम्मिलित नलिका डीसीटी प्रारंभ होती है। आरोही भुजा से एक और अति कुंडलित नलिका दूरस्थ सम्मिलित नलिका प्रारंभ मतलब सम्मिलित दूरस्थ सम्मिलित नलिका डीसीटी प्रारंभ होती है। अनेक वृक्काणुओं की दूरस्थ सम्मिलित नलिका एक सीधी संग्रह नलिका में खुलती हैं। अनेक वृक्काणुओं की दूरस्थ सम्मिलित नलिका एक सीधी संग्रह नलिका में खुलती हैं। अनेक संग्रह नलिकाएं मिलकर चषकों के बीच स्थित मध्यांश पिरामिड से गुजरती हुई वृक्कीय श्रोणि में खुलती हैं। वृक्काणु की वृक्क कणिका, समीपस्थ सम्मिलित नलिका, दूरस्थ सम्मिलित नलिका आदि वृक्क के बलकुट भाग में, जबकि हेनले लूप मध्यांश में स्थित होते हैं। वृक्काणु की वृक्क कणिका, समीपस्थ सम्मिलित नलिका, दूरस्थ सम्मिलित नलिका आदि वृक्क के बलकुट भाग में, जबकि जो हेनले लूप है वो मध्यांश में स्थित होता है। अधिकांश वृक्काणु के हेनले लूप बहुत छोटे होते हैं और मध्यांश में बहुत कम धंसे होते हैं। ऐसे वृक्काणुओं को बलकुटीय वृक्क कहते हैं। मतलब अधिकांश वृक्काणु के जो हेनले लूप होते हैं बहुत छोटे होते हैं और मध्यांश में बहुत कम धंसे होते हैं। ऐसे वृक्काणुओं को बलकुटीय वृक्क कहते हैं। कुछ वृक्काणुओं के हेनले लूप बहुत बड़े होते हैं तथा मध्यांश में काफी गहराई तक धंसे होते हैं। उन्हें मतलब ऐसे वृक्काणु को सान्निध्य मध्यांश वृक्काणु जक्स्टा मेड्यूलरी नेफ्रॉन कहते हैं।
गुच्छ से निकलने वाली अपवाही धमनिका धमनिका वृक्कीय नलिका के चारों ओर सूक्ष्म केशिकाओं का जाल बनाती हैं, जिसे परिनलिका केशिका जाल कहते हैं। इस जाल से निकलने वाली एक एक सूक्ष्म नलिका हेनले लूप के समांतर चलते हुए यू आकार की संरचना वासा रेक्टा बनाती है। बलकुटीय वृक्काणु में वासा रेक्टा या तो अनुपस्थित या अत्यधिक ह्रासित होती है। अब नेक्स्ट है मूत्र निर्माण। मूत्र निर्माण में में तीन मुख्य प्रक्रियाएं सम्मिलित हैं, गुच्छीय निस्यंदन, पुनः अवशोषण, स्त्रावण। तो इसे याद रखें कि मूत्र निर्माण में तीन प्रमुख प्रक्रियाएं सम्मिलित हैं, गुच्छीय निस्यंदन, पुनः अवशोषण और फिर उसका स्त्रावण, जो वृक्काणु के विभिन्न भागों में होता है। मूत्र निर्माण के प्रथम चरण में केशिका गुच्छ द्वारा रक्त का स्कंदन मतलब रक्त का निस्यंदन होता है। मूत्र निर्माण के प्रथम चरण में केशिका गुच्छ द्वारा रक्त का निस्यंदन होता है, जिसे गुच्छ या गुच्छीय निस्यंदन कहते हैं। वृक्कों द्वारा प्रति मिनट औसतन 1100 से 1200 मिलीलीटर रक्त का निस्यंदन किया जाता है। वृक्कों द्वारा प्रति मिनट औसतन 1100 से 1200 मिलीलीटर रक्त का निस्यंदन किया जाता है, जो कि हृदय द्वारा एक मिनट में निकाले गए रक्त के एक बटे पाँचवें भाग के बराबर होता है, जो कि हृदय द्वारा एक मिनट में निकाले गए रक्त के एक बटे पाँचवें भाग के बराबर होता है। गुच्छ की कोशिकाओं का रक्त दाब रुधिर का तीन परतों में से निस्यंदन करता है। गुच्छ की कोशिकाओं का रक्त दाब रुधिर का तीन परतों में से निस्यंदन करता है। ये तीन परतें हैं गुच्छ की रक्त कोशिका की आंतरिक उपकला, बोमेन संपुट की उपकला तथा इन दोनों परतों के बीच पाया, पाई जाने वाली आधार झिल्ली। बोमेन संपुट की उपकला कोशिकाएं पदाणु पोडोसाइट पोडोसाइटस कहलाती है। मतलब जो बोमेन संपुट की उपकला कोशिकाएं होती हैं वह पदाणु या पोडोसाइटस कहलाती हैं, जो विशेष प्रकार का जो विशेष प्रकार से विन्यासित होती हैं, जो विशेष प्रकार से क्या विन्यासित होती हैं, जिससे कुछ छोटे छोटे अवकाश बीच बीच में रह जाते हैं। इन्हें निस्यंदन खांच या खांच छिद्र स्लिट पोर कहते हैं। इन झिल्लियों से रुधिर इतनी अच्छी तरह छनता है कि जिससे रुधिर के प्लाज्मा की प्रोटीन को छोड़कर प्लाज्मा का शेष भाग छनकर संपुट की गुहा में इकट्ठा हो जाता है, इसलिए इसे परानिस्यंदन अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहते हैं। मतलब इन झिल्लियों से रुधिर इतनी अच्छी तरह छनता है कि जिससे रुधिर के प्लाज्मा की प्रोटीन को छोड़कर प्लाज्मा का शेष भाग छनकर संपुट की गुहा में इकट्ठा हो जाता है, इसलिए इसे परानिस्यंदन अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहते हैं। वृक्कों द्वारा प्रति मिनट निस्यंदित की गई मात्रा गुच्छीय निस्यंदन दर जीएफआर कहलाती है। तो इसे याद रखें कि वृक्कों द्वारा प्रति मिनट निस्यंदित की गई मात्रा गुच्छीय निस्यंदन दर जीएफआर कहलाती है। एक स्वस्थ व्यक्ति में यह दर 125 मिलीलीटर प्रति मिनट अर्थात एक सौ अस्सी लीटर प्रतिदिन होती है। मतलब जो जी फ़ी जी एफ़ आर है गुच्छीय निस्यंदन जो दर है वो एक स्वस्थ व्यक्ति में 125 मिलीलीटर प्रति मिनट और 180 लीटर प्रतिदिन होती है। तो इसे याद रखें, जो जी एफ़ आर का जो मान होता है वो 125 मिलीलीटर प्रति मिनट तथा 180 लीटर प्रतिदिन होता है। गुच्छ निस्यंदन की दर के नियमन के लिए वृक्कों द्वारा द्वारा क्रियाविधि अपनाई जाती है। गुच्छीय आसन्न उपकरण द्वारा एक अति सूक्ष्म क्रिया विधि संपन्न की जाती है। यह विशेष संवेदी उपकरण अभिवाही तथा अपवाही धमनिकाओं के संपर्क स्थल पर दूरस्थ सम्मिलित नलिकाओं की केशिकाओं के रूपांतरण से बनता है। गुच्छ निस्यंदन दर में गिरावट इन आसन्न गुच्छ केशिकाओं को रेनिन के स्रावण के लिए सक्रिय करती है। मतलब गुच्छ निस्यंदन दर में गिरावट इन आसन्न गुच्छ केशिकाओं को रेनिन के स्रावण के लिए सक्रिय करती है, जो वृक्कीय रुधिर का प्रवाह बढ़ाकर गुच्छ निस्यंदन दर को पुनः सामान्य कर देती है। प्रति, प्रतिदिन बनने वाले निस्यंदन के आयतन 180 लीटर प्रतिदिन की उत्सर्जित मूत्र उत्सर्जित मूत्र 1.5 लीटर से तुलना की जाए तो यह समझा जा सकता है कि निन्यानवे प्रतिशत निस्यंद को वृक्क नलिकाओं द्वारा पुनः अवशोषित किया जाता है, जिसे पुनः अवशोषण कहते हैं। यह कार्य वृक्क नलिका की उपकला कोशिका अलग अलग खंडों में सक्रिय अथवा निष्क्रिय क्रियाविधि द्वारा करती हैं। उदाहरणतः निस्यंद पदार्थ जैसे ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, सोडियम इत्यादि सक्रिय रूप से परिवहन से पुनरावशोषित कर लिए जाते हैं। मतलब निस्यंदित पदार्थ जैसे कि ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, सोडियम इत्यादि सक्रिय रूप से परिवहन परिवहन से पुनरावशोषित कर लिए मतलब के लिए किए जाते हैं। तो इसे याद रखें कि जो ग्लूकोज, एमिनो अम्ल और जो सोडियम है, इस सक्रिय रूप से परिवहन से पुनरावशोषित कर लिए जाते हैं, जबकि नाइट्रोजनी निष्क्रिय रूप से अवशोषित होते हैं और जो नाइट्रोजनी होते हैं वह निष्क्रिय रूप से अवशोषित होते हैं। वृक्काणु के प्रारंभिक भाग में जल पुनरावशोषण निष्क्रिय क्रिया द्वारा होता है। वृक्काणु के प्रारंभिक भाग में जल का पुनरावशोषण निष्क्रिय क्रिया द्वारा होता है। मूत्र निर्माण के दौरान नलिकाकार कोशिकाएँ निस्यंद में H plus और के प्लस और अमोनिया जैसे पदार्थों को स्रावित करती हैं। मूत्र निर्माण के दौरान नलिकाकार कोशिका निस्यंदन में हाइड्रोजन और पोटेशियम और अमोनिया जैसे पदार्थों को स्रावित करती हैं। नलिकाकार स्रावण भी मूत्र निर्माण का एक मुख्य चरण है, क्योंकि यह शारीरिक तरल आयनी व अम्ल क्षार संतुलन को बनाए रखता है। नलिकाकार स्रावण भी मूत्र निर्माण का एक मुख्य चरण है, क्योंकि यह शारीरिक तरल आयनी व अम्ल क्षार को अम्ल क्षार संतुलन को बनाए रखता है। अब देखते हैं वृक्क नलिका के विभिन्न भागों के कार्य, मतलब जो वृक्क नलिका है उसके विभिन्न भागों के कौन से कार्य हैं। तो फर्स्ट देखते हैं समीपस्थ सम्मिलित नलिका के कौन कौन से कार्य होते हैं। समीपस्थ सम्मिलित नलिका, समीपस्थ सम्मिलित नलिका, यह नलिका सरल घनाकार ब्रुश बॉर्डर उपकला से बनी होती है जो पुनरा पुनरावशोषण के लिए सतह क्षेत्र को बढ़ाती है। तो इसे याद रखें कि जो समीपस्थ सम्मिलित नलिका होती है यह नलिका सरल घनाकार ब्रश बॉर्डर उपकला से बनी होती है जो पुनरावशोषण के लिए सतही क्षेत्र को बढ़ाती है। लगभग सभी आवश्यक पोषक तत्व सत्तर से अस्सी प्रतिशत वैद्युत अपघट और जल का पुनरावशोषण इसी भाग द्वारा होता है। तो इसे याद रखें कि जो समीपस्थ सम्मिलित नलिका है उसके द्वारा लगभग सभी आ, आ, सभी आवश्यक पोषक तत्व सत्तर से अस्सी प्रतिशत वैद्युत अपघट और जल का पुनः अवशोषण इसी भाग द्वारा होता है समीपस्थ सम्मिलित नलिका के द्वारा। समीपस्थ सम्मिलित नलिका शारीरिक तरलों के पीएच तथा आयनी संतुलन को इससे बनाए रखने के लिए एच प्लस अमोनिया और के प्लस आयनों का निस्यंदन में स्रावण और बाइकार्बोनेट का पुनरावशोषण करती है। मतलब जो समीपस्थ सम्मिलित नलिका है यह है यह शारीरिक तरलों के पीएच तथा आयनी संतुलन को इससे बनाए रखने के लिए हाइड्रोजन प्लस अमोनिया तथा पोटेशियम प्लस आयनों का निस्यंदन में स्रावण और बाइकार्बोनेट का पुनरावशोषण करती है। अब नेक्स्ट है हेनले लूप। हेनले लूप क्या है देखते हैं। आरोही भुजा में न्यूनतम पुनरावशोषण होता है, मतलब हेनले लूप की आरोही भुजा में न्यूनतम पुनरावशोषण होता है। यह भाग मध्यांश में उच्च अंतरकाशी तरलता की परासरणता के नियमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो हेनले लूप होता है यह मध्यांश में उच्च अंतरकाशी तरलता की परासरणता के नियमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हेनले लूप की अवरोही भुजा जल के लिए अपारगम होती है, परंतु वैद्युत अपघट्य के लिए सक्रियता से या धीरे धीरे पारगम होती है। तो इसे याद रखें कि हेनले लूप की अवरोही भुजा जल के लिए अपारगम होती है, परंतु वैद्युत अपघट्य के लिए सक्रियता से या धीरे धीरे पारगम होती है। यह नीचे की ओर जाते हुए निस्यंद को सांद्र करती है। आरोही भुजा जल के लिए अपारगम होती है, लेकिन वैद्युत अपघट्य का अवशोषण सक्रिय या निष्क्रिय रूप से करती है। जो आरोही भुजा होती है वह जल के लिए अपारगम होती है, अपारगम होती है, लेकिन विद्युत अपघट का अवशोषण सक्रिय या निष्क्रिय रूप से करती है। जैसे जैसे सांद्र निस्यंद ऊपर की ओर जाता है वैसे वैसे विद्युत अपघट के मध्यस्थ तरल में जाने से निस्यंद तनु होता जाता है। ये मतलब डायग्राम दिए गए हैं।
इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें यूरिया भी है, सोडियम क्लोराइड, जल। तो मतलब ये नेफ्रॉन के विभिन्न भागों द्वारा प्रमुख पदार्थों का पुनः अवशोषण एवं स्रावण दर्शाता है ये डायग्राम। अब नेक्स्ट है दूरस्थ दूरस्थ सम्मिलित नलिका। अभी तो हमने समीपस्थ सम्मिलित नलिका पढ़ी और हेनले लूप पढ़ा। अब हम दूरस्थ सम्मिलित नलिका पढ़ते हैं, इसके कौन से कार्य होते हैं। विशिष्ट परिस्थितियों में, विशिष्ट परिस्थितियों में सोडियम और जल का कुछ पुनरावशोषण इस भाग में होता है। तो इसे याद रखें कि विशिष्ट परिस्थितियों में, जब कोई विशिष्ट परिस्थितियाँ होती हैं तभी सोडियम और जल का कुछ पुनरावशोषण दूरस्थ सम्मिलित नलिका मतलब डीसीटी भाग में होता है। दूरस्थ सम्मिलित नलिका रक्त में सोडियम पोटेशियम का संतुलन तथा पीएच बनाए रखने के लिए बाइकार्बोनेट का पुनःअवशोषण एवं हाइड्रोजन एवं पोटेशियम प्लस और अमीन, अमोनिया का चयनात्मक स्रावण करती है। तो इसे याद रखें कि दूरस्थ सम्मिलित नलिका रक्त में सोडियम पोटेशियम का संतुलन बनाए रखती है, पीएच बनाए रखने के लिए बाइकार्बोनेट का पुनःअवशोषण करती है एवं हाइड्रोजन और पोटेशियम और अमोनिया का चयनात्मक स्रावण करती है। अब नेक्स्ट है संग्रह नलिका। संग्रह नलिका क्या है देखते हैं। यह लंबी नलिका वृक्क के बलकुट से मध्यांश के आंतरिक भाग तक फैली रहती है। मूत्र को आवश्यकता अनुसार सांद्र करने के लिए जल का बड़ा हिस्सा इस भाग में अवशोषित किया जाता है। तो इसे याद रखें कि जल का बड़ा हिस्सा संग्रह नलिका द्वारा ही अवशोषित किया जाता है। यह भाग मध्यांश की अंतरकाशी की परासरणता को बनाए रखने के लिए यूरिया के कुछ भाग को वृक्क मध्यांश तक ले जाता है। मतलब यह जो संग्रह जो नलिका होती है मध्यांश की अंतरकाशी की परासरणता को बनाए रखने के लिए यूरिया के कुछ भाग को वृक्क मध्यांश तक ले जाता है। यह पीएच के नियमन तथा हाइड्रोजन पोटेशियम आयनों के चयनात्मक स्रावण द्वारा रक्त में आयनों का संतुलन बनाए रखने में भी भूमिका निभाता है। अब हम देखेंगे निस्यंद मतलब क्षणित को सांद्र, सांद्रण करने की क्रियाविधि। स्तनधारी सांद्रित मूत्र का उत्पादन करते हैं, मतलब जो स्तनधारी होते हैं वो सांद्रित मूत्र का उत्पादन करते हैं। इस कार्य में हेनले लूप और वासा रेक्टा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मतलब इस कार्य में जो हेनले लूप और जो वासा रेक्टा होता है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हेनले लूप की दोनों भुजाओं में निस्यंद का विपरीत दिशा में प्रभाव होता है, जिससे प्रतिधारा उत्पन्न होती है। मतलब हेनले लूप की दोनों भुजा भुजा में निस्यंद का विपरीत दिशा में प्रभाव होता है, जिससे प्रतिधारा उत्पन्न होती है। वासा रेक्टा की दोनों भुजा में रक्त का बहाव भी प्रतिधारा प्रतिरूप में पैटर्न में होता है। हेनले लूप व वासा रेक्टा के बीच की नजदीकी तथा उनमें प्रतिधारा मध्यांशी अंतरकाश के परासरण दाब को विशेष प्रकार से नियमित करती है। परासरण दाब मध्यांश के बाहरी भाग से भीतरी भाग की ओर लगातार बढ़ता जाता है, जैसे कि बलकोट की ओर तीन सौ तीन सौ तीन सौ तीन सौ एम ओ एस एम प्रति लीटर से आंतरिक मध्यांश में लगभग बारह सौ एम ओ एस एम प्रति लीटर। यह प्रवणता सोडियम क्लोराइड तथा यूरिया के कारण बनती है। मतलब ये जो प्रवणता है वो सोडियम और सोडियम क्लोराइड तथा यूरिया के कारण बनती है। सोडियम क्लोराइड का परिवहन हेनले लूप की मतलब सोडियम क्लोराइड का परिवहन हेनले लूप की आरोही भुजा द्वारा होता है। तो इसे याद रखें कि जो सोडियम क्लोराइड होता है उसका परिवहन हेनले लूप की आरोही भुजा द्वारा होता है, जिसे हेनले लूप की अवरोही भुजा के साथ विनियमित किया जाता है। सोडियम क्लोराइड अंतरकाश को वासा रेक्टा की आरोही भुजा द्वारा लौटा दिया जाता है। मतलब जो सोडियम क्लोराइड है वह अंतरकाश को वासा रेक्टा की आरोही भुजा द्वारा लौटा दिया जाता है। इसी प्रकार यूरिया की कुछ मात्रा हेनले लूप के पतले आरोही भाग में विसरण द्वारा प्रविष्ट होती है, जो संग्रह नलिका द्वारा अंतरकाशी को पुनः लौटा दी जाती है। ऊपर वर्णित पदार्थों का परिवहन हेनले लूप तथा वासा रेक्टा की विशेष व्यवस्था द्वारा सुगम बनाया जाता है, जिसे प्रतिधारा क्रियाविधि कहते हैं। यह क्रियाविधि मध्यांश के अंतरकाशी की प्रवणता को बनाए रखती है। मतलब ये जो प्रतिधारा क्रियाविधि है यह मध्यांश के अंतरकाशी की प्रवणता को बनाए रखती है। इस प्रकार की अंतरकाशी प्रवणता संग्रह नलिका द्वारा जल के सहज अवशोषण में योगदान करती है और निस्यंद का सांद्रण करती है। हमारे वृक्क प्रारंभिक निस्यंद की अपेक्षा लगभग चार गुना अधिक सांद्र मूत्र उत्सर्जित करते हैं। हमारे जो वृक्क होती है वह प्रारंभिक निस्यंद की अपेक्षा लगभग चार गुना अधिक सांद्र मूत्र उत्सर्जित करते हैं। यह निश्चित ही जल के ह्रास को रोकने की एक मुख्य क्रिया विधि है। अब देखते हैं वृक्क क्रियाओं का नियमन। वृक्कों की क्रियाविधि का नियमन, नियंत्रण या नियमन हाइपोथा हाइपोथैलेमस के हार्मोन की पुनर्भरण पुनर्भरण क्रियाविधि, सन्निध गुच्छ उपकरण जे जे जी ए और कुछ सीमा तक हृदय द्वारा होता है। मतलब जो वृक्क वृक्कों की क्रियाविधि का जो नियंत्रण है वह नियंत्रण या नियमन वो हाइपोथैलेमस के हार्मोन की पुनर्भ पुनर्भरण क्रियाविधि जे जी ए और कुछ सीमा तक हृदय द्वारा होता है। शरीर में उप शरीर में उपस्थित परासरण ग्राहियाँ रक्त आयतन, शरीर तरल आयतन और आयनी सांद्रण में बदलाव द्वारा सक्रिय होती हैं। शरीर से मूत्र द्वारा जल का अत्यधिक ह्रास, मूत्रलता, डायूरेसिस इन ग्राहियों को सक्रिय करता है, जिससे हाइपोथैलेमस प्रतिमूत्रल हार्मोन एडीएच और न्यूरोहाइपोफाइसिस को वैसोप्रेसिन के लिए के स्राव के लिए मतलब स्राव हेतु प्रेरित करता है। शरीर से मूत्र द्वारा जल का जो अत्यधिक ह्रास है वह मूत्रलता या डायूरेसिस कहलाता है। तो जल का अत्यधिक ह्रास इन इन ग्राहियों को सक्रिय करता है, जिससे हाइपोथैलेमस प्रतिमूत्रल हार्मोन एडीएच एडीएच मतलब एंटी डायूरेटिक हार्मोन और जो न्यूरो हाइपोफाइसिस होता है वह है न्यूरो हाइपोफाइसिस को वेसोप्रेसिन के स्राव हेतु प्रेरित करता है। मतलब हमारा जो हाइपोथैलेमस जो जो हार्मोन है बाय प्रतिमूत्रल हार्मोन एडीएच और न्यूरोहाइपोफाइसिस को वेसोप्रेसिन के स्राव हेतु प्रेरित करता है। एडीएच मतलब एंटी डायूरेटिक हार्मोन नलिका के अंतिम भाग में जल के पुनः अवशोषण को सुगम बनाता है और मूत्रलता को रोकता है, मतलब डायूरेसिस को, मतलब जल के अत्यधिक ह्रास को रोकता है। तो इसे याद रखें कि जो एडीएच एंटी डायूरेटिक हार्मोन होता है यह जल के मतलब अत्यधिक अत्यधिक ह्रास को रोकता है। मतलब ये एडीएच नलिका के अंतिम भाग में जल के पुनः अवशोषण को सुगम सुगम बनाता है और मूत्रलता मतलब डायूरेसिस को रोकता है। शरीर तरल के आयतन में वृद्धि परासरण ग्राहियों को निष्क्रिय कर देती है और पुनर्भरण पुनर्भरण को पूरा करने के लिए एडीएच के स्राव का निरोध करती है। एडीएच वृक्क के कार्यों को रक्त वाहिनियों पर संकुचनी प्रभावों द्वारा भी प्रभावित करता है। इससे रक्त दाब बढ़ जाता है। रक्त दाब बढ़ जाने से गुच्छ प्रभाव बढ़ जाता है और इससे जीएफआर बढ़ जाता है। रक्त जो रक्त दाब है उसके बढ़ जाने से गुच्छ प्रभाव दर बढ़ जाता है और इससे जो जीएफआर का जो मान है, गुच्छी निस्यंदन दर का जो मान है वह भी बढ़ जाता है। जे जी ए की जटिल नियमनकारी भूमिका है। गुच्छीय गुच्छीय रक्त प्रवाह या गुच्छीय रक्त दाब जीएफआर में गिरावट से, मतलब जीएफआर में गिरावट से जे जी कोशिका सक्रिय होकर रेनिन को मुक्त करती हैं। इसमें क्या बताया गया है कि गुच्छीय रक्त प्रभाव या गुच्छीय रक्त दाब या फिर जीएफआर में गिरावट से जो जे जी जे जी कोशिकाएं हैं वो सक्रिय होकर रेनिन को मुक्त करती हैं। रेनिन रक्त में उपस्थित एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन फर्स्ट और बाद में एंजियोटेंसिन द्वितीय में बदल देती हैं। एंजियोटेंसिन द्वितीय एक प्रभावकारी वाहिका संकीर्णक वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर है जो गुच्छीय रुधिर दाब तथा जीएफआर को बढ़ा देता है। मतलब जो एंजियोटेंसिन द्वितीय है यह एक प्रभावकारी प्रभावकारी वाहिका संकीर्णक है जो गुच्छीय रुधिर दाब तथा जीएफआर को बढ़ा देता है। एंजियोटेंसिन द्वितीय अधिवृक्क वल्कुट को एल्डोस्टेरोन हार्मोन स्रावण के लिए प्रेरित करता है। मतलब जो एनजी एंजो एंजियोटेंसिन द्वितीय है वह अधिवृक्क वल्कुट को, जो अधिवृक्क वल्कुट है उसको एल्डोस्टेरोन हार्मोन स्रावण के लिए प्रेरित करता है। एल्डोस्टेरोन के कारण नलिका के दूरस्थ भाग में सोडियम तथा जल का पुनः अवशोषण होता है। तो इसे याद रखें कि एल्डोस्टेरोन के कारण ही आ, कारण ही आ, नलिका के दूरस्थ भाग में सोडियम तथा जल का पुनः अवशोषण होता है। तो इससे एक बार क्वेश्चन भी पूछ गया है कि एल्डोस्टेरोन के कारण ही नलिका के दूरस्थ भाग में सोडियम तथा जल का पुनः अवशोषण होता है। इससे भी रक्तदाब तथा जो जीएफआर है उसमें वृद्धि होती है, जिससे मतलब रक्तदाब तथा जीएफआर में वृद्धि होती है। और यह जटिल क्रियाविधि रेनिन एंजियोटेंसिन एंजियोटेंसिन क्रियाविधि कहलाती है। हृदय के अलिंदों में अधिक रुधिर के बहाव से अलिंदीय नेट्रीयूरेटिक कारक मतलब एन एफ एफ स्रावित होता है। हृदय के अलिंदों में अधिक रुधिर के बहाव से अलिंदीय नेट्रीयूरेटिक कारक एन एफ एफ स्रावित होता है। N F N A N F मतलब ए एन एफ से वाहिका विस्फारक मतलब रक्त वाहिकाओं का विस्फारण होता है। मतलब जो ए एन एफ होता है उससे रक्त वाहिका का विस्फारण होता है, जिससे जो रक्तदाब है वो कम हो जाता है। इस प्रकार से ए एन एफ क्रियाविधि रेनिन एंजियोटेंसिन क्रियाविधि पर नियंत्रण का काम करता है। तो इसे याद रखें, जो ए एन एफ हो ए एन एफ क्रियाविधि होती है वह रेनिन एंजियोटेंसिन क्रियाविधि पर नियंत्रण का काम करता है। अब हम देखते हैं मूत्रण। वृक्क द्वारा निर्मित मूत्र अंत में मूत्राशय में जाता है और केंद्रीय तंत्रिका तंत्र द्वारा ऐच्छिक संकेत दिए जाने तक संग्रहित रहता है। मूत्राशय में मूत्र भर जाने पर उसके फैलने के फलस्वरूप यह संकेत उत्पन्न होता है। मूत्राशय भित्ति से इन आवेगों को केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में भेजा जाता है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से मूत्राशय की चिकनी पेशियों के संकुचन तथा मूत्राशयी अवरोधनियों के शिथिलन हेतु एक प्रेरक संदेश जाता है, जिससे मूत्र का उत्सर्जन होता है। मूत्र उत्सर्जन की क्रिया मूत्रण कहलाती है और इसे संपन्न करने वाली तंत्रिका क्रिया विधि मूत्रण प्रतिवर्त कहलाती है। मूत्र उत्सर्जन करने की जो क्रिया है वह मूत्रण कहलाती है और इसे संपन्न करने वाली तंत्रिका क्रियाविधि मूत्रण प्रतिवर्त कहलाती है। एक वयस्क मनुष्य प्रतिदिन औसतन एक से लेकर one point five five litre मूत्र उत्सर्जित करता है। मतलब एक जो वयस्क मनुष्य होता है वो प्रतिदिन एक लीटर से लेकर वन पॉइंट फाइव लीटर मूत्र उत्सर्जित करता है। मूत्र एक विशेष गंधयुक्त जलीय तरल है जो रंग में हल्का पीला तथा थोड़ा अम्लीय होता है। औसतन प्रतिदिन बीस से बीस नहीं, औसतन प्रतिदिन पच्चीस से तीस ग्राम यूरिया का उत्सर्जन होता है। तो इसे भी याद रखें कि औसतन प्रतिदिन पच्चीस से तीस ग्राम यूरिया का उत्सर्जन होता है। विभिन्न अवस्थाएं मूत्र की विशेषताओं को प्रभावित करती हैं। मूत्र का विश्लेषण वृक्कों के कई उपापचयी विकारों और उनको ठीक और उनके ठीक से कार्य न करने की कुसंक्रिया जैसे रोग निदान में मदद करता है। उदाहरण के लिए मूत्र में ग्लूकोज की उपस्थिति ग्लाइकोसूरिया ग्लाइकोसूरिया तथा कीटोन काय की उपस्थिति की, की मतलब कीटोन काय की उपस्थिति कीटोनूरिया मधुमेह या डायबिटीज मेली मेलिटस के लक्षण हैं। तो इसे याद रखें कि मूत्र में ग्लूकोज की जो उपस्थिति है वो ग्लाइकोसूरिया कहलाती है तथा कीटोन काय की उपस्थिति कीटोनूरिया मधुमेह या डायबिटीज मेलिटस के ये लक्षण हैं।
अब हम देखते हैं उत्सर्जन में अन्य अंगों की भूमिका, मतलब उत्सर्जन में कौन कौन से और अन्य अंगों की भूमिका है, तो उसे हम विस्तार से पढ़ते हैं। वृक्कों के अलावा फुफ्फुस, यकृत और त्वचा भी उत्सर्जी अपशिष्टों को बाहर निकालने में मदद करते हैं। तो इसे याद रखें कि वृक्कों के अलावा फुफ्फुस, यकृत और त्वचा भी उत्सर्जी अपशिष्टों को बाहर निकालने में मदद करते हैं। हमारे फेफड़े प्रतिदिन भारी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड लगभग 200 मिलीलीटर प्रति मिनट और जल की पर्याप्त मात्रा का निष्कासन करते हैं। तो इसे याद रखें कि जो हमारे फेफड़े होते हैं वो मतलब कार्बन डाइऑक्साइड की 200 मिलीलीटर मतलब प्रति मिनट और जल की पर्याप्त मात्रा का निष्कासन करते हैं। हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत पित्त का स्राव करती है। तो इसे याद रखें कि हमारे शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है वह पित्त का स्राव करती है, जिसमें बिलीरुबिन, बिलीविरिडिन, कोलेस्टेरोल, निम्नीकृत स्टीरॉयड हार्मोन, विटामिन तथा औषध आदि होते हैं। तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत पित्त का स्राव करती है, जिसमें बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, कोलेस्टेरोल, निम्नीकृत स्टीरॉयड हार्मोन, विटामिन तथा औषध आदि होते हैं। इन अधिकांश पदार्थों को अंततः मल के साथ बाहर निकाल दिया जाता है। त्वचा में उपस्थित श्वेत ग्रंथियां तथा तेल ग्रंथियां भी स्राव द्वारा कुछ पदार्थों का निष्कासन करती हैं। मतलब हमारी जो त्वचा में श्वेत और तेल ग्रंथियां होती हैं, ये ये कुछ पदार्थों का निष्कासन करती हैं। श्वेत ग्रंथि द्वारा निकलने वाला पसीना एक जलीय द्रव है, जिसमें नमक, कुछ मात्रा में यूरिया, लैक्टिक अम्ल इत्यादि होते हैं। मतलब जो श्वेत ग्रंथि द्वारा जो द्वारा निकलने वाला जो पसीना है वो एक जलीय द्रव है, जिसमें नमक होता है, कुछ मात्रा में यूरिया, लैक्टिक अम्ल इत्यादि होते हैं। हालांकि पसीने का मुख्य कार्य बाष्पीकरण द्वारा शरीर सतह को ठंडा रखना है। मतलब जो पसीने का जो मुख्य कार्य है वह बाष्पीकरण द्वारा शरीर की सतह को ठंडा रखना है, लेकिन यह ऊपर बताए गए कुछ पदार्थों के उत्सर्जन में भी सहायता करता है। तेल जो तेल ग्रंथियां हैं वह सीबम द्वारा कुछ स्टेरोल, हाइड्रोकार्बन एवं मोम जैसे पदार्थों का निष्कासन करती हैं। जो तेल ग्रंथियां हैं वो सीबम द्वारा कुछ स्टेरोल, हाइड्रोकार्बन एवं मोम जैसे पदार्थों का निष्कासन करती हैं। ये स्राव त्वचा को सुरक्षात्मक तेलीय कवच प्रदान करते हैं। क्या आप जानते हैं कि कुछ नाइट्रोजनी अपशिष्टों का निष्कासन लार द्वारा भी होता है? मतलब कुछ नाइट्रोजन अपशिष्ट ऐसे होते हैं जिनका निष्कासन लार द्वारा भी होता है।
अब नेक्स्ट है वृक्क विकृतियाँ, मतलब ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है, तो देखते हैं वृक्क विकृतियाँ कौन कौन सी हैं। वृक्कों की कुसंक्रिया के फलस्वरूप रक्त में यूरिया एकत्रित हो जाता है, जिसे यूरीमिया कहते हैं, जो कि अत्यंत हानिकारक है। मतलब वृक्कों की कुसंक्रिया के फलस्वरूप रक्त में यूरिया एकत्रित हो जाता है, जिसे यूरीमिया कहते हैं, जो कि अत्यंत हानिकारक है। यह वृक्कपात के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है। इसके मरीजों में यूरिया का निष्कासन हीमोडायलिसिस मतलब रक्त अपोहन द्वारा होता है। रक्त अपोहन हीमोडायलिसिस के प्रक्रम में रोगी की धमनी से रक्त निकालकर उसमें हेपेरिन जैसा कोई थक्का रोधी मिलाकर अपोहनकारी इकाई में भेजा जाता है, जिसे कृत्रिम वृक्क कहते हैं। मतलब यूरिया का निष्कासन है वो हीमोडायलिसिस डायलिसिस रक्त अपोहन द्वारा होता है। रक्त अपोहन मतलब हीमोडायलिसिस के प्रक्रम में रोगी के रोगी की धमनी से रक्त निकालकर उसमें हेपेरिन जैसा कोई थक्का रोधी मिलाकर अपोहनकारी इकाई में भेजा जाता है, जिसे कृत्रिम वृक्क कहते हैं। इस इस इकाई में कुंडलित सेलोफेन नली नली होती है और यह ऐस ऐसे द्रव से घिरी हो घिरी रहती है जिसका संगठन नाइट्रोजनी अपशिष्टों को छोड़कर प्लाज्मा के समान होता है। छिद्रयुक्त सेलोफोन झिल्ली से अपोह अपोहनी द्रव में अणुओं का आवागमन सांद्र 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 प्रवणता के अनुसार होता है। अपोहनी द्रव में नाइट्रोजनी अपशिष्ट अनु अनुपस्थित होती है, अतः ये प, ये पदार्थ बाहर की ओर गमन करते हैं और रक्त को शुद्ध करते हैं। शुद्ध रक्त में हेपेरिन विरोधी डालकर उसे रोगी की शिराओं द्वारा पुनः शरीर में भेज दिया जाता है। यह विधि संसार में यूरेमिक व्याधि से हजारों पीड़ों पीड़ितों के लिए वरदान है। इसमें क्या बताया गया है कि अपोहनी द्रव में नाइट्रोजनी अपशिष्ट अनुपस्थित होते हैं, अतः ये पदार्थ बाहर की ओर गमन करते हैं और रक्त को शुद्ध करते हैं। शुद्ध रक्त में हेपेरिन विरोधी डालकर उसे रोगी की शिराओं द्वारा पुनः शरीर में भेज दिया जाता है और यह जो विधि है वह संसार में यूरेमिक व्याधि से व्याधि से हजारों पीड़ितों के लिए एक वरदान है। वृक्क की क्रियाहीनता। वृक्क की क्रियाहीनता को दूर करने का अंतिम उपाय वृक्क प्रत्यारोपण है। प्रत्यारोपण में मुख्यतः निकट संबंधी दाता के क्रियाशील वृक्क का उपयोग किया जाता है, जिससे प्राप्तकर्ता का प्रतिरक्षा तंत्र उसे अस्वीकार नहीं करे। आधुनिक क्लिनिकल विधियां इस प्रकार की जटिल जटिल तकनीक जटिल तकनीक सफलता की दर को बढ़ाती हैं। मतलब जो वृक्क की क्रियाहीनता है उस मतलब वृक्क की क्रियाहीनता को दूर करने का अंतिम उपाय वृक्क प्रत्यारोपण है। प्रत्यारोपण में मुख्यतः निकट संबंधी मतलब उसका कोई निकट संबंधी के क्रियाशील वृक्क का उपयोग किया जाता है, जिससे प्राप्तकर्ता का प्रतिरक्षा तंत्र उसे अस्वीकार नहीं करे। आधुनिक क्लिनिकल विधियां इस प्रकार की जटिल तकनीक की तकनीक सफलता की दर को बढ़ाती हैं।
रीनल कैलक कैलकलाई रीनल कैलकलाई वृक्क में बनी पथरी या अघुलनशील क्रिस्टलीय लवण के पिंड जैसे कि ऑक्सलेट आदि। मतलब जो रीनल कैल कैलकलाई है वह वृक्क में बनी पथरी या अघुलनशील क्रिस्टलीय लवण के पिंड जैसे कि ऑक्सलेट आदि। ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस मतलब गुच्छ शोथ, वृक्क के गुच्छ शोथ की प्रदाहकता। तो मतलब ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया है, इसका सारांश आप पढ़ सकते हैं। अब मतलब जो इस, इसके तीन मतलब इसके बाद के तीन चैप्टर ही रह गए हैं, फिर ये मतलब पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और और एक जंतु जगत वाला भी अध्याय रह गया है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, bye.